खांसी होती है तो आप क्या करते हैं? अधिकतर लोग खांसी होते ही Cough syrup का इस्तेमाल करने लगते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो सावधान होने की ज़रूरत है, क्योंकि WHO ने भारत में बनने वाली चार दवाओं को लेकर अलर्ट जारी किया है। उसने इन दवाओं को खराब बताते हुए इनके जहरीली होने की संभावना जताई है। ये चारों दवाएं हैं promethazine oral solution, kofexmalin baby cough syrup, makoff baby cough syrup और magrip n cold syrup. इन्हें सामान्य सर्दी, जुकाम, बुखार और खांसी के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। हरियाणा स्थित दवा कंपनी maiden pharmaceuticals इन चारों सिरप को तैयार करती है। दरअसल WHO ने अफ्रीकी देश gambia में कथित रूप से इन सिरप के सेवन से छियासठ बच्चों की मौत होने के मामले में ये अलर्ट जारी किया है। बयान में उसने कहा है कि जब तक भारत में संबंधित विभाग या अधिकारी इन दवाओं की जांच नहीं कर लेते, तब तक इन्हें असुरक्षित माना जाना चाहिए। WHO ने मेडिकल प्रोडक्ट अलर्ट जारी करते हुए कहा, चारों दवाओं के सैंपलों की लेबोरेटरी में हुई जांच में ये पता चला है कि इसमें दूषित पदार्थों के रूप में डायथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा ज्यादा है। अभी तक इन उत्पादों की gambia में पहचान की गई है, लेकिन संभव है इन्हें अनौपचारिक मार्केट के जरिए दूसरे इलाकों या देशों तक पहुंचा दिया गया हो। वहीं WHO के आधिकारिक Twitter हैंडल ने संस्था के प्रमुख टेड्रोस अदनोम गेब्रेसस के हवाले से लिखा है, WHO ने चार दवाओं को लेकर मेडिकल अलर्ट जारी किया है। इन दवाओं का संबंध gambia में छियासठ बच्चों की मौत और किडनी के गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त होने के मामलों से हो सकता है। इन बच्चों की मौत से उनके परिवारों के दुख का अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक WHO ने तेईस सैंपलों की जांच की थी, उनमें से चार में ज्यादा मात्रा में जहरीले केमिकल पाए गए हैं। Central drugs standard control organisation Bharat में दवाओं को स्वीकृति देने वाला शीर्ष प्राधिकरण है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक बीते उनतीस सितंबर को यह मामला उसकी जानकारी में आया था, तभी सी डी एस सी ओ ने इसकी जांच शुरू कर दी थी। रिपोर्ट की माने तो हरियाणा में सी डी एस सी ओ के नियामक प्राधिकरण ने पुष्टि की है कि maiden pharmaceuticals ने ही इन चारों सिरप की मैन्युफैक्चरिंग की थी। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक इस कंपनी के ज्यादातर मेडिकल उत्पाद बच्चों के लिए तैयार किए जाते हैं। सी डी एस सी ओ ने बताया कि maiden pharmaceuticals ने अभी तक केवल gambia में अपने चार सिरप एक्सपोर्ट किए हैं। हालांकि सी डी एस सी ओ ने यह साफ नहीं किया कि WHO ने जिन छियासठ मौतों का जिक्र किया उनका संबंध इन सिरप से है या नहीं। साथ ही maiden pharmaceuticals की तरफ से भी ये वीडियो बनाए जाने तक मामले पर कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। बात अगर डायथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल करें तो इन केमिकल्स के कई प्रकार के जहरीले प्रभाव हो सकते हैं। मसलन इनके ज्यादा इस्तेमाल से पेट दर्द, सिर दर्द, उल्टी और डायरिया जैसी दिक्कतें हो सकती हैं। इनके अलावा पेशाब करने में परेशानी, मानसिक स्थिति में बदलाव, गुर्दे का गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त होना भी इन केमिकल्स के दुष्प्रभावों में शामिल है।
W H O ने कहा है कि इन केमिकल्स से युक्त मेडिकल उत्पाद असुरक्षित हैं और उनका इस्तेमाल लोगों को, खासतौर पर बच्चों को गंभीर रूप से बीमार कर सकता है या उनकी मौत का कारण भी बन सकता है। मैं हूं गरिमा, आप देखते रहिए The Lallantop.